Hello friends, welcome back my channel. चलिए आज देखते हैं Bottom mushroom recipe कैसे बना रही हूँ। चलिए आज का मेरा रेसिपी शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ। अच्छे लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलिए ये वाला है, देखिए इसको बनाऊंगी। देखिए ये काट के मैं धो के अच्छी तरह से साफ़ कर ली हूँ और इतना बड़ा बड़ा की हूँ। इसका थोड़ा रोस्ट बनाऊंगी, ये झोल झोल जैसे बनाऊंगी। देखिए मसाला में ज़्यादा कुछ नहीं डालना है। ये अदरक, लहसुन और प्याज को मैं उसको ग्राइंड कर लूँगी। उसके बाद ये नया वाला मशरूम का जो मसाला है इसको लाई हूँ, उसके डालूँगी। और जो जीरा है, जीरा और धनिया उसका थोड़ी थोड़ी सी रोस्ट जो किया हुआ है रेडीमेड वाला, उसको डालूँगी। तो चलिए बनाते हैं। चलिए मसाला रेडी करते हैं। और लहसुन, प्याज, अदरक और जीरा पाउडर और धनिया पाउडर देंगे थोड़ी थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं देते हैं, ज़्यादा देने से अच्छा भी नहीं लगता है। उसको थोड़ी सी पानी मिला के उसको पेस्ट करेंगे। के रेडी करते हैं इसको। रेडी हो गया हमारा पेस्ट। और कढ़ाई में थोड़ी सी सरसों का तेल लेंगे और जैसे ही हम लोग नॉर्मली सब्ज़ी बनाते हैं वैसे ही हम लोग सब्ज़ी को, मशरूम को फ्राई करेंगे। देखिए जो मसाला रेडी किए थे उसको डाल देती हूँ। ये थोड़ा पक जाने के बाद हम लोग जैसे ही टमाटर देते हैं सब्ज़ी में वैसे ही टमाटर भी दे देंगे। तो थोड़ी देर के बाद छोड़ देते हैं। लाल मिर्च दे रही हूँ और चिकन मसाला थोड़ा दे रही हूँ उसका कलर के लिए। टमाटर, नमक देंगे, अच्छी तरह से पक जाएगा। उसके बाद मशरूम को देंगे, थोड़ी सी पानी दे के हम लोग ढक देंगे। देखिए थोड़ी देर के बाद वो अच्छे से पक गया है। पक जाने के बाद, अच्छे से फ्राई होने के बाद पानी देंगे उसका ग्रेवी बनाने के लिए। ऊपर में थोड़ी सी वो रेडीमेड वाला मशरूम का मसाला दी हूँ, अच्छी लगेगा बोल के। देखिए रेडी हो गया मेरा मशरूम, Bottom mushroom.
आप लोग को कैसे लग रहा है? ज़रूर बनाइए ऐसे ग्रेवी वाला मसाला वाला मशरूम।
Mushroom recipe कैसे लगे आप लोगों को? अच्छे लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you. आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Bye bye.